नमस्कार, खबरों की खबर में आपका स्वागत है। 26 जनवरी यानी गणतंत्र दिवस के दिन लाल किले के प्राचीर पर जिस तरीके से तिरंगे का अपमान किया गया उसके बारे में एक ऐसा खुलासा हुआ है जिसे सुनकर आप दंग रह जाएंगे, क्योंकि दिल्ली पुलिस ने अपनी एक चार्जशीट में यह दावा किया है कि दरअसल ये जो खालिस्तानी संगठन बब्बर खालसा है वो पिछले एक साल से इसकी योजना बना रहा था, ये प्लान बनाया जा रहा था, लोगों को लगाया गया था इसके पीछे कि किस तरीके से लाल किले के ऊपर खालिस्तानी झंडा फहराना है। और इसमें जो पर्दाफाश हुआ है ये एक लाख पन्ने का दस्तावेज है जिसे खंगाल कर वो डिजिटल फुटप्रिंट्स हैं, दो खालिस्तानी आतंकवादी दिल्ली पुलिस के कब्जे में हैं, उसकी तहकीकात के दौरान मिला। ये अपनी बातचीत में कोड वर्ड का इस्तेमाल किया करते थे। पूरी डिटेल मैं आपको आगे दूंगा कि किस तरीके से इस किसान आंदोलन के नाम पे खालिस्तानियों ने दिल्ली में कोहराम मचाया और अब इसके ऊपर जिस तरह की घटिया राजनीति हो रही है उसको भी समझना जरूरी है। आज केजरीवाल पहुंच गए मेरठ, मतलब ये कि तिरंगे के अपमान के ऊपर अब राजनीतिक रोटियां सेकी जा रही है। और मैं आपको बता दूं, इस दौरान केजरीवाल ने एक ऐसा झूठ बोला, एक ऐसा प्रोपेगेंडा किया कि जिसे सुनकर हर आदमी को, खास करके दिल्ली वालों को शर्म आ जाएगी कि उसका चीफ मिनिस्टर दिन दहाड़े सबके सामने इस तरह की झूठी बातें, झूठी अफवाह फैलाता है। क्योंकि हमारे पास उसके भी सबूत हैं कि किस तरीके से केजरीवाल ये खालिस्तानी आतंकवादियों को बचाने में जुटा हुआ है। इसकी भी डिटेल मैं आपको दूंगा। लेकिन आज मेरठ के अंदर केजरीवाल ने यह कह दिया कि जो तिरंगे का जो अपमान हुआ, लाल किले पे जो हिंसा हुई, वो बीजेपी के कार्यकर्ता थे। अच्छा, अगर वो बीजेपी के कार्यकर्ता है तो केजरीवाल को यह हिम्मत होनी चाहिए, यह सच्चाई उसमें होनी चाहिए कि यह बात वो सार्वजनिक रूप से यह कहे कि जो लोग लाल किले पे उत्पात मचा रहे थे, जो झंडा फहरा रहे थे, जो जिन लोगों ने तिरंगे का अपमान किया, जो लोग पुलिस के ऊपर हमला कर रहे थे, इन सबको फांसी की सजा दी जाए। है हिम्मत? वो इसलिए नहीं है कि केजरीवाल तो ठहरा राजनीति का नटवर लाल, ये सोचता कुछ है, बोलता कुछ है और करता बिल्कुल ही उल्टा है। क्योंकि आज मैं आपको बताऊंगा किस तरीके से अरविंद Kejriwal खालिस्तानी आतंकवादियों को बचा रहा है। ये इसी घटना पे कि लाल किले के ऊपर खालिस्तानी झंडा फहराने के मसले में अरविंद Kejriwal खालिस्तानियों के साथ खड़ा नजर आ रहा है। मैं इस पे डिटेल पे आऊंगा, लेकिन उसकी बात जरूर करनी पड़ेगी जो इस किसान आंदोलन के नाम पे अपनी राजनीतिक रोटियां सेक रहा है, वो राकेश टिकैत। उसने आज फिर एक धमकी दी है दिल्ली वालों को। अब आप देखिए, दिल्ली का मुख्यमंत्री इन किसान नेताओं के साथ मिलकर साजिश रच रहा है और ये किसान नेता, उसके सहयोगी किसान नेता दिल्ली वालों को ये धमकी दे रहे हैं, ये किसानों को ये अफवाह फिर से बरगलाने की कोशिश कर रहे हैं और ये चुनौती दे रहे हैं कि अपने अपने ट्रैक्टर्स में पेट्रोल भर लो, डीजल भर लो अपनी गाड़ियों में, ताकि फिर से दिल्ली कूच करना है। ये धमकी आज सहारनपुर में राकेश टिकैत ने दी है। दरअसल ये किसान आंदोलन तो खत्म हो गया है, अब ये टायर्ड रिटायर्ड थके हारे फुके हुए कारतूसों की राजनीति अब चल रही है। लेकिन आज की जो बड़ी खबर है कि जिससे यह खुलासा हुआ है कि किस तरीके से एक साल पहले ही लाल किले के ऊपर तिरंगे के अपमान की तैयारी की जा चुकी थी। इसके बारे में दिल्ली पुलिस ने एक चार्जशीट दायर की है। वो चार्जशीट दायर किया गया है दो आतंकियों के खिलाफ। ये दो आतंकी बब्बर खालसा से जुड़े हुए थे। सितंबर 2020 को इनको गिरफ्तार किया गया था और इनके जो दो नाम हैं, इनका नाम है, एक का नाम है भूपेंद्र सिंह और दूसरे का नाम है कुलवंत सिंह। और इन लोगों के खिलाफ जब ये तहकीकात शुरू हुई तो इनके फोन डिटेल से, इनके मोबाइल से ऐसी ऐसी जानकारियां मिली जिसे सुनकर आप भी दंग रह जाएंगे। जो रिपोर्ट आई है उसमें साफ साफ लिखा हुआ है, chargesheet of the special cell of Delhi police filed against two alleged Khalistani terrorist Bhupinder Singh Dilawar and Kulwant Singh indicates that they had been planning to hoist their flag on Red Fort for a long time. ये चार्जशीट में दिल्ली पुलिस ने दावा किया है। The special cell has claimed in the chargesheet that they recovered incriminating documents from their possession, which indicated that they were trying to create unrest across the nation. Before the Red Fort, they had hoisted a Khalistani flag on the Tehsil building in Punjab's Rajkot. मतलब ये समझ लीजिए, ये चार्जशीट में स्पेशल सेल ने साफ साफ कहा कि ये पूरे देश में उत्पात मचाने की तैयारी बहुत पहले से कर रहे थे। ये दोनों जो आतंकी हैं, इनका सीधा सीधा रिश्ता बब्बर खालसा से आया है और ये लगातार अपने फोन के जरिए, व्हाट्सएप के जरिए, ईमेल के जरिए ये पाकिस्तान, कनाडा और बेल्जियम में अपने आकाओं को रिपोर्ट कर रहे थे। और इस चीज में जो चार्जशीट में जो खुलासा हुआ है कि पंजाब के राजकोट के तहसील बिल्डिंग के ऊपर इन लोगों ने एक पहले ट्रेलर दे रखा था कि किस तरीके से झंडा फहराना है, और इसीलिए जब लाल किले के ऊपर वो झंडा फहराने का टाइम आया तो इन लोगों ने पंजाब से स्पेशली झंडा लगाने वाले को बुलाया। ये पूरी प्लानिंग तैयारी के साथ ऐसे शख्स को बुलाया गया, ऐसे शख्स को चुना गया जिसका काम ही पोल के ऊपर चढ़ के झंडा फहराना है। और ऐसे लोग, ये तैयारी एक साल से चल रही है। और इसमें एक और बड़ा खुलासा सुनिए जो बाकायदा चार्जशीट में मेंशन किया गया है। They were communicating to each other saying they have collected medicine. Later we came to know that it was a code word for firearms. We have mentioned this in the charge sheet. ये दिल्ली पुलिस के अधिकारी की तरफ से ये बयान दिया गया है। मतलब आप समझिए, बब्बर खालसा की तैयारी, पूरी प्लानिंग और जिस तरीके से वो वीडियो जो बनाए जा रहे थे पन्नू के द्वारा, और ये बार-बार कहा जा रहा था कि जो कोई भी लाल किले के ऊपर झंडा फहराएगा उसे ढाई लाख यूएस डॉलर्स दिए जाएंगे। मतलब ये समझिए कि जो kisan andolan हो रहा था इसमें शुरू से ही सिंघू बॉर्डर के पहले दिन से वहां के ट्रैक्टर्स के ऊपर खालिस्तानी का झंडा, ट्रैक्टर्स के ऊपर भिंडरावाले की तस्वीर, बरनाला के ऊपर रेल रोको कार्यक्रम के दौरान ये सारे खालिस्तानी का वो प्रदर्शन, ये सारी चीजें इंडिकेट कर रही थी कि इस kisan andolan के पीछे कहीं ना कहीं उन तमाम खालिस्तानी आतंकवादियों का हाथ है जो हिंदुस्तान में पाकिस्तान के इशारे पे, पाकिस्तान के पैसे पे उत्पात मचाना चाह रहे हैं। ये पाकिस्तान के दलालों के द्वारा संचालित आंदोलन था। और इसलिए जब कोई कहता है कि वो बीजेपी के कार्यकर्ता थे तो कोई उपद्रवी घुस आए थे, ये किसान नहीं थे, तो इसका मतलब है कि वो झूठ बोल रहा है, क्योंकि आप खालिस्तानियों के पैसे से मसाज मशीन का आनंद लेंगे, बिरयानी खाएंगे, उसके टेंट्स में रहेंगे, और जब कोई बड़ा बवाल मच जाता है तो आप ये कह के अपने आप को अलग कर लेंगे कि ये हम नहीं जानते कि ये कौन है। और अगर आप नहीं जानते ये कौन है तो ये दिल्ली पुलिस का चार्जशीट ये क्या कह रहा है कि इसकी तैयारी एक साल पहले से हो चुकी थी। अब मैं आपको कुछ और डिटेल्स में देता हूं कि जिसमें ये क्या-क्या कहा गया। ये सारी जानकारियां इन दोनों आतंकियों के फोन से बरामद किए गए हैं। एक लाख पेजेस दस्तावेज दिल्ली पुलिस ने जमा किया और ये सब के सब मोबाइल के जरिए, और इसके मोबाइल में वो तमाम मटेरियल्स मौजूद थे, वो सारी चीजें, भिंडरावाले की तस्वीरें, पैम्पलेट से लेकर के वो सारे जो प्रोपेगेंडा मटेरियल होता है सब ये फोन में लेकर के घूम रहा था। साथ ही साथ उसमें वो वीडियो भी मिला। अब देखिए ये साजिश किस तरह की है। तीन सितंबर दो हज़ार बीस को जो इन लोगों ने रायकोट के तहसील बिल्डिंग के ऊपर खालिस्तानी झंडा फहराया था, उसका बाकायदा वीडियो भी इनके फोन से मिला। और इस वीडियो को इन लोगों ने कनाडा, पाकिस्तान और बेल्जियम में बैठे अपने आकाओं को भेजा था। ये सारी चीजें प्रमाण के साथ चार्जशीट में डाला गया है। और मैं आपको बताऊं कि ये तमाम लोग, ये सारा नेटवर्क, इनके जो व्हाट्सएप ग्रुप्स और इनके फोन से जो जानकारियां मिली हैं कि ये सब के सब आईएसआई, ये बब्बर खालसा, सिख फॉर जस्टिस, ये सारे संगठन जो इस किसान आंदोलन में वो टूल किट फैला रहे थे, ये सब के सब एक दूसरे से मिले हुए हैं। तो इसमें तो अब कोई शक की कोई गुंजाइश नहीं बचती है कि लाल किले के ऊपर जो वो शर्मनाक घटना घटी, ये किसान आंदोलन के नाम पे जो कुछ दिल्ली में तांडव हुआ, इसके तार न सिर्फ खालिस्तान से जुड़े हुए हैं, खालिस्तानी संगठनों से जुड़े हुए हैं, साथ ही साथ ये एक प्री प्लान, एक साल पहले से इसकी तैयारी चल रही थी। और मैं आपको बताऊं कि अब मैंने केजरीवाल का नाम मैंने इसलिए लिया था कि चार्जशीट दिल्ली पुलिस ने तो डाल दिया, लेकिन ये केस दिल्ली में रजिस्टर्ड है। जिस तरीके से कन्हैया हो या उमर खालिद हो, उसको प्रोसिक्यूट करने के लिए राज्य सरकार की सहमति की जरूरत होती है। तो कितने दिनों तक इस केजरीवाल ने कन्हैया और उमर खालिद के केस को लटकाए रखा? तीन चार साल तक केजरीवाल की सरकार ने उसके चार्जशीट के ऊपर अपना कोई रिकमेंडेशन ही नहीं दिया, वो फाइल पे बैठ गए। और इसी तरीके से ये मेरठ के Kisan Mahapanchayat के दौरान ये कह रहा है ये नटवर लाल कि बीजेपी के कार्यकर्ता थे। अगर वो बीजेपी के कार्यकर्ता थे तो ये दोनों जो आतंकी हैं उनकी फाइल पे तुम साइन क्यों नहीं कर रहे हो? क्यों बचा रहे हो उन खालिस्तानियों को? क्या इसलिए कि पंजाब में खालिस्तानियों के साथ तुम्हारी सेटिंग है? क्या खालिस्तानियों के साथ तुम्हारा रिश्ता है? किस तरीके से जब चुनाव आम आदमी पार्टी पंजाब में लड़ रही थी तो यही कनाडा से, यूके से, बेल्जियम से, तमाम यूरोपियन कंट्री से ये खालिस्तानी समर्थक आम आदमी पार्टी के कैंपेन में आकर के पंजाब के अंदर कैंपेन में जुट गए थे। क्या इस वजह से तुम इन दो लोगों को बचा रहे हो जिनके ऊपर साफ-साफ ये आरोप है कि सबसे पहला आरोप वीडियो के प्रूफ के साथ कि इन लोगों ने पंजाब के रायकोट तहसील के ऊपर की बिल्डिंग के ऊपर खालिस्तानी झंडा फहराया था और लाल किले के ऊपर झंडा फहराने के लिए इनकी साजिश पिछले एक साल से चल रही थी। तो केजरीवाल जैसे खतरनाक नेता से यह सवाल पूछना जरूरी है कि ऐसी क्या बात है कि हर बार जब कोई भी देशद्रोह के मामले में फंसता है तो उसको बचाने के लिए सबसे आगे केजरीवाल आ जाता है। हमारी नजर इन तमाम खबरों पे बनी हुई है। आप देखते रहिए Capital TV. हमारे वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।